दोस्तों, इंग्लैंड डेपुटेशन के हवाले से बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है। हुकूमत का ये कहना है कि डेपुटेशन पॉलिसी में तब्दीली करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन वहीं पर जो होम ऑफिस है, होम सेक्रेटरी है, उनकी जानिब से तरह तरह जगहों पर छापे मारे जा रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा जो कि ऑर्डर सख्त जारी किए गए हैं। और इस टाइम पर तकरीबन काफ़ी ज़्यादा जो कि इमिग्रेंट्स हैं, अनडॉक्यूमेंटेड अफराद हैं, उनको हिरासत में ले लिया गया है और जेलों में रखा गया है। और ये भी मज़ीद कहना है कि जो मज़ीद नए आएंगे बॉर्डर्स की क्रॉसिंग करके, उनको भी फौरी तौर पर जो कि हिरासत में लिया जाएगा और जो इस काबिल होंगे उन्हीं को ही इंग्लैंड के अंदर रहने की इजाज़त दी जाएगी। अदरवाइज़ ऐसे तमाम तर इमिग्रेंट्स को इनके होम कंट्री में डिपोर्ट किया जाएगा। याद रहे कि इस पर एक अहम बयान रिफॉर्म पार्टी की जानिब से भी जारी किया गया था, जिसमें उनका ये कहना था कि हमें ऐसी पॉलिसियों को बनाना होगा जो कि किसी तीसरे मुल्क में इमिग्रेंट्स को भेजने की बजाय उनको डायरेक्ट इनके होम कंट्री में भेजने की ज़रूरत है। तो ये एक रिफॉर्म पार्टी का जो बयान आया था, उसके बाद से जो होम सेक्रेटरी हैं, होम ऑफिस हैं, उनकी जानिब से काफ़ी ज़्यादा सख्त पॉलिसियों को बनाया गया है और बड़ी तादाद में इमिग्रेंट्स को अब हिरासत में लिया जा रहा है। ऐसे इन अनडॉक्यूमेंटेड अफराद जो कि इलीगली तौर पर काम कर रहे हैं, तो ऐसे अब इमिग्रेंट्स के लिए मज़ीद सख्ती कर दी गई है और बॉर्डर्स पर भी मज़ीद सख्ती कर दी गई है ताकि इमिग्रेंट्स की आमद पर काबू पाया जा सके और ऐसे तमाम तर इमिग्रेंट्स को हिरासत में लेकर इनके होम कंट्री में डिपोर्ट किया जाए। तो अब हो सकता है कि आने वाले नेक्स्ट मंथ में बड़ी तादाद में इमिग्रेंट्स को डिपोर्ट भी किया जा सकता है इनके होम कंट्री में, जो कि uk के अंदर मज़ीद काफ़ी ज़्यादा सख्तियाँ डेपुटेशन को लेकर कर दी गई हैं। तो लिहाजा हमारे वो भाई जो अनडॉक्यूमेंटेड हैं, इलीगली तौर पर काम कर रहे हैं, वो मोहतात रहें। तो फ्रेंड, ये डेपुटेशन से मुतल्लिक नई सख्त पॉलिसियाँ और बड़ी अनाउंसमेंट जारी हुई है, जो कि आप लोगों के साथ शेयर करना ज़रूरी था। वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।